मैं कोई प्रिंस की तरह मजनू तो नहीं हूँ ना, मैं तो जल्दी सो जाता हूँ और जल्दी सोने की वजह से मेरा जो नुकसान हुआ है वो आप इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, hey guys, so in this video I will tell you the reason behind the damage chicks from legs and eyes. So इस वीडियो में आपको वो मुकम्मल तरीका बताऊंगा कि हम जब इनक्यूबेटर से कोई भी चिक्स निकलवाते हैं, चाहे वो मुर्गियों के हों, चाहे वो तितलियों के हों, चाहे वो फैंसी एग चिक्स हो या कोई भी हो, तो वो या तो अमूमन तौर पर टांगों से लंगड़े होते हैं या उनकी एक आँख आँख डैमेज होती है, तो कोई ना कोई मसला इनका बना ही रहता है। तो यार क्योंकि मैंने मेरा दूसरा साल है इनक्यूबेटर चला चला रहा हूँ, तो मेरा माशाल्लाह बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस हो चुका है। तो मैं मैंने सोचा कि यार ऐसा करते हैं, क्योंकि मेरे जो एक इनक्यूबेटर से अभी चिक्स एक निकला है ना, वो उसकी मतलब दोनों टांगें जो हैं वो अपाहिज हैं। तो मैंने सोचा ऐसा करते हैं, क्योंकि मुझे दो दो साल में ये चीज़ें मतलब फेस कर रहा हूँ, तो मैंने सोचा इस पर एक वीडियो मुकम्मल बना लेता हूँ ताकि आ, आ, कोई बंदा इनक्यूबेटर से चिक्स निकलाए तो उसका फ़ायदा हो। तो यार ये जो आप सामने चिक्स देख रहे हैं ना, जब ये है यानी कि हैच हो रहा था, इसको इसकी मैंने वीडियो भी बनाई थी पिछली वीडियो में, आप देख सकते हैं। तो यानी कि जब इसने अंडे में से निशा वो सुराख बनाया हुआ था, तो यानी यानी कि इसने निकलना था। तो ऐसा सीन हुआ कि रात के वक्त मेरे जो इनक्यूबेटर के दो, दो बल्ब थे ना, दोनों बल्ब वो दोनों डेड हो गए, मतलब दोनों ख़राब हो गए। तो ये यानी कि रात थी, रात को मैं मतलब कोई जागता तो नहीं, ईशा की नमाज़ पढ़ के फिर मैं सो जाता हूँ, लेकिन मैं मैं तो सो गया। जब सुबह मैं उठा तो मैंने देखा कि जो बल्ब थे ना वो दोनों डेड हो चुके, डैमेज हो चुके थे। तो उसका नुकसान मुझे ये हुआ कि जब वो डैमेज बल्ब हो गए तो जो टेम्परेचर था ना, जो 37.7 से लेकर 37.5 बिटवीन टू रेशो के रहना चाहिए था, वो बहुत ही कम आ गया था। वो यानी कि 31.5 पर आ चुका था टेम्परेचर, यानी कि बहुत ही, क्योंकि उसमें 12 वोल्ट का वो डीसी फ़ैन लगा हुआ था ना, तो उसने कूलिंग बहुत ज़्यादा कर दी। और उस दिन यानी कि बारिश हुई थी उस रात को, तो सर्दी और भी ज़्यादा हुई थी। तो ये जो चिक्स था ना, ये बेचारा सुराख दे चुका था, लेकिन ठंड की वजह से इसकी ये यानी कि मतलब मज़ीद उसी अंडे के अंदर रहा रहा छिलके में, और इसकी यानी कि दो जो टांगें थी ना, वो टांगों से अपाहिज हो गया। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर बहुत ही कम हो गया और नमी बहुत ही हाई हो गई। तो यार आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप अपने जो इनक्यूबेटर है ना, उसको मुसलसल चेक करते रहें। हाँ ये हो सकता है मैं भी चेक तो करता हूँ, लेकिन मसला ये बना कि मैं रात को सो गया था। रात को तो मैं कोई मजनू तो नहीं हूँ, मतलब जो रात को मैं जागता रहूँगा। मैं तो सो गया था, मुझे तो पता भी नहीं था। ईशा की नमाज़ पढ़ कर आया और सो गया। तो इसलिए अगर आप इस चीज़ पर कंसंट्रेट करें तो आप इस चीज़ पर मुकम्मल सोचें और इस चीज़ का बहुत ही ज़्यादा ध्यान करें। यकीन करें मुझे इतना अफसोस हुआ है ना इस चिक्स का, यानी कि दोनों टांगों से पाया जाए। और सच अगर मैं आपको बताऊं तो दो दिन बाद ये चिक्स मर भी गया था, मैंने इसकी वीडियो नहीं बनाई, मुझे बहुत ही अरमान लगा था। और यार तो अगर मैं आपको एक और खुशखबरी सुनाऊँ तो हमारे इनक्यूबेटर से मैंने कुछ चिक फैंसी अंडे रखे थे, तो माशाल्लाह उनका रिज़ल्ट आ गया है, वो चिक्स निकल आए हैं। आज ये निकला है और इसके साथ दो और भी निकले, लेकिन वो अभी तक गीले थे। मैंने कहा यार उनको ड्राई होने दें, उसके बाद मैं निकालूंगा। तो यार अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा।